हेलो श्रेंट्स एंड विल्कम बैक वे चैनल सिराश शेख डी श्रडी आज टोटल इंकम का लेक्चे नमग फूर जिसे हम कवर करेंगे नए पॉइंट्स अफ टोटल इंकम तो स्टार्ट करेंगे आच्छा प्रास चले स्टार्ट करते समझेरा ध्यान देना मिस्टर संतोष बंसाले वू इस फिजीकली डिजेबल परसइन 50 परसंट डिजीबलिटी थर्ष क्या बुलाएं जिसका आप हिसाब किताब करने वाले मतलब जिसका इंकम कैल्कुलेट करने वाले हो वह बंदा फिजीकली डिजेबल है मतलब हैंटी कैप है और कितना हेंडीकाप है 50% 40 से जादा ना चेता लिए तो इसको 40 से जादा और 80 क्या है तो 75,000 का deduction मिलेगा कौन से section में chapter 6 में 80 U में यू सेल्फ के लिए deduction ठीक्टी कुद हेंडीकाप है समझाइए आगे बढ़ते हूं उसके बाद क्या दिया है आगे दिया है 50% certified by the medical authority is employed with the Russian College of Commerce. He furnishes the following information for the previous year 21-22 compute his taxable income for the assessment year 22-23 पहला है basic salary basic salary तो taxable होगा चलिए ठीक है basic salary कितना मिल रहा basic salary दस हजार पर मन्त क्या यह बंदा retire वगरा हो रहा है क्या नए तो दस हजार इंटू बारा करेंगे एक लाग बेस हजार इन डाउट बढ़ेंगे आगे उसके बाद क्या है उसके बाद दिया है डियर नेस अलावेंस पार्ट आफ सालरी यह डिये कितना मिल रहा है तीन अजार पांसो पर मद फॉर्टी टू थाउसन क्या बाद नेक्स उसके बाद अरियर ऑफ सैलरी नोट टैक्स अर्लियर मिला है मतलब पिछले कोई सैलरी जो नहीं मिला रहेगा वो उसको मिला उसके लिए तो इस साल का इंकम यह अरियर ऑफ सैलरी कितना है दस उसके बाद मेडिकल एक्सपेंसेज रीमबर्स कल बताया था मैंने मेडिकल का जो खर्चा है पहले पंदरह हजार तक था एक्जंशन था बड़ इस साल से क्या हो गया कि आपको पचास हजार का स्टैंडर्ड डिड़क्शन मिल रहा हो गए पूरा टैक्स से मने ट्लीर हें तो मेडिकल एक्सपेंसेज रिमबर्स पूरा आपके लिए टैक्सेबल है है अ मेडिकल एक्सपेंसेज री मवाश्ट अ कितनाником पर एच कि बारहाजार शर उसके बारzej 30 कि ना दिया लिए सेलरicket पैंशन मिलता यह सब आपके लिए टैकसेबल होता है फुली टैकसे बले है लिए आपके लिए ऐसा बाउंडे जो आपके लिए क्या होगा taxable होगा तो taxable तो यहाँ में लिखना पड़ेगा Lily salary कितना है इसका फुली टैक्सेबल कुछ है समझ में आया आगा है अगर मैं retire होता है तो मैं इसका calculation करता retire नहीं है इस लिए fully taxable next उसके बाद examiner examiner chef from college जिस इस college में काम कर रहा है उसी college में उसको पैसा दिया तो वो income from salary होगा लेकिन अगर कोई दूसरा college उससे देता पैसा तो बात समझ में आया क्या वह जैस college में काम कर रहा है उसको उसकी college से examination fees मिल रहा है मतलब वो उसके लिए income है एक्जामिनर शेप फीस कितना मिल रहा है तो आसा नेक्स उसके बाद क्या है मैं कोई इरीनद कोलेज में जॉप कर रहा हूं मैं ने युनिवेशिटी के लिए पेपर सेट किया उसने मुझे पैसा दिया अगर वोस दे रहा थे इंकम वांव यह इंकम फ्रॉम सेल्वरी के अंदर नहीं आएगा उसके अलावा पैरेग्राफ में क्या दिकाए royalty received from marvel publication for writing an accountancy book of rupees 20,000 expenses incurred in writing the manuscript for this book was rupees 4,000 PT was 2,000 royalties मिला मतलब मैंने कोई accounts का book लिखे एक marvel publication को दिया तो लोग ने मुझे 20,000 पे दिया मेरे boss नहीं दिया नहीं कई दूसरे source से मैंने कमाया तो ये income from others हो लेकिनो book लिखने में मैंने 4,000 का खर्चा भी गया है वो जो खर्चा किया है वो माइनस होगा खाली income record होगा बास समझ में आये क्या चैताली उसके अलावा क्या है पी टी है पी टी का तो deduction मिलेगा मतलब और कुछ है के salary से related नहीं मतलब आप इसका total कर सकते हो अंजी total GTS कितना है क्या बात है total GTS है दो लाग दो लाग में माइनस करोगे deduction अंडर section 60 एक और दो दो आने वाले 16 में एक तो standard deduction और एक है पीटी standard deduction कितने का आएगा पचास अजार का और पीटी का कितना है दो अजार रुपए माइनस कर देंगे तो जो आंसर आएगा इसे आप कहते हो income from salary पहला पार्ट क्लियर कितना इसको और एक source of income है very good income from other source पहला तो paper setting का पैसा मिल रहा है कितना मिल रहा है उसके अलावा royalty मिल रहा है 20,000 रुपए royalty मिल रहा है जिसमें मैंने expenses कितना किया चार तो यह कितना हो जाएगा 16 अरे समझा therefore income from other source में कितना आएगा income from other source 56,000 40 प्लेस होला ना बराबर 40,000 यह न यहाँ पर कि चार चार अजार यह तो फिर 20 बराबर है समझ में यह मिलने के बाद हम निकालेंगे जीटी आए ग्रॉस टैक्सेबल इंकम salary plus other source total plus कितना आ रहा है 1,68,000 अब बताओ कौनसा कौनसा deduction आने वाला है इसको handicap और कोई deduction है क्या नहीं उसने कोई investment वगेरा नहीं किया है medical premium नहीं है education नहीं है saving account नहीं है senior citizen नहीं खाली खुदी हैंडी क्याप है तो एक ही deduction आएगा less deduction अंडर चाप्टर 6A 80 U का कितना 75,000 लंब सम अमाउंट होगा तो आपको nti मिल जाएगा कितना 93,000 नाइंटी थरी थाउस दन विद दिस सम सम नंबर फिफ्ट मिस्टर भासकर निकम वर्क्स विद नू सीटी लाइट इंजिनियर्स प्राइट लिमिटेट असे सेल्स मैनेजर वे गिव्स यू दो फॉलिविं इंवर्मेशन फॉर्ट यह एर इंडर काम कर रहा है मतलर ये सालरी का इंकम होगा परावर है क्या दिया है तो पहला दिया है बेसिक सालरी 484,80,000 पर अनम बेसिक सालरी किटना है 4,80,000 पर अनम बोला है साल बर का कोई रिटार्मेंट तो है नहीं अगे डियर्नेस अलावेंस डिए एक लाग बीस अजार उसके अलावा अरियर सैलरी क्या एडवांस सैलरी एडवांस सैलरी इस सार आपने एडवांस ले आपके लिए इंकम ही होगा कितना एक लाग उसके बाद उसके बाद दिया है पूरा टैक्सेबल होगा कि मेडिकल एक्सपेंसे से रिइंबर्स कितना है थर्टी सिक्स पाइड उसके बाद कमिशन ओन से सेवेंटी सिक्स आउजन पर आनम यह भी आपका इंकम है सेलरी से रिलेटेड यह यह कमिशन ओन सेल्स कितना सेवेंटी सिक्स आउजन फिर उसके बाद टूर अलावेंस अमाउंट स्पेंड ऑन दे टूर फॉर ओफिशल परपस वास थर्टी एट थाउजन मुझे मिला कितना फॉर्टी यह मेरा पूरा इंकम होता लेकिन उसमें से मैंने ओफिश परपस के लिए थर्टी एट का खर्चा किया है तो वो क्या होगा माइनस होगा यहां पर टूर एक्सपेंसेश तूर इंकम कितना होँआ फॉर्टी हेट थाउजन लेस एक्सपेंसेश कितना पर ओफिश पच्छा कितना यह आपका इंकम होगा बात समझा आगे क्या दिया है आगे दिया है प्रोफेशन टाइक्स डिड़क्टेट प्रॉम देड़री यह तो एंड में जाएगा अधर इंफर्मेशन में यह रिसीव दो फॉल्लिविंग सम् फ्रॉम टाटा मोटर्स लिमिटेड रूपीज 2 थू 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 थ उसने डीटमेंट रखा है तो पहला तो उसने मेडिकल ट्रीटमेंट रखा है है हैंडीक्ट ब्रदर का डीपेंड का कौन से सक्शन में आता है एटी डबल डी medical premium डी और maintenance of handicap डबल डी में आएगा उसके अलावा education loan भी है उसके पर interest है कितना interest है उसके उपर interest है आपको कुछ 72 लागत तो इसका भी deduction मिलेगा बराबर है कि नहीं हर्ष बराबर और क्या है उसको income है 2000 का dividend on equity shares and 20,000 interest on debentures बराबर चलिए start करते हैं मतलब salary में तो इतना ही है total ले लेंगे कितना रहा पता ही है total 8,22,500 less क्या होगा इसके अंदर के शब deduction under section 16 का पहला है sd और दूसरा है pt sd कितना 50,000 और pt कितना देखो दिया है question में 2500 चलिए minus कीजिए फटा फट इसे हम income from income from क्या बोलेंगे income from salary कहेंगे income from salary 7,070,000 उसके बाद उसको income from other source भी है कितना है income from other source डिविदेंड और interest on debentures टाटा मोटर्स इंडियन कमपनी हुआ उससे अपने को डिविदेंड मिला कितना 2000 मैंने कली बताया था डिविदेंड रिशीब फ्रॉम एनी इंडियन कमपनी इस एग्जाम प्रूम इस एग्जाम प्रूम इस अग्जाम प्रूम प्र इंकम समझ मैं आया तो टाटा कंपनी इंडियन कंपनी है उससे मुझे कोई डिविदेंड मिल रहा है शेयर का डिविदेंड मिल रहा है मेरे लिए क्या है एक्जाम समझ में आया क्या अरे समझा उसके अलावा interest on debenture इंट्रेस्ट तो आए गाई कितना है बाए बी सदल में तो यहां पर यह तो डैश बटी आ जाएगा 20,000 समझा तो income from other source में कितना income आएगा income from other source कितना है 20,000 अरे समझ मैं आया अब इन दोनों को add करेंगे तो gti मिल जाएगा अपने को किश्व कितना है gti 7,90,000 इसके अंदर less reduction अंडर chapter 6A पहला तो है 80DD का maintenance of handicap कितना handicap है वो 45% मतलब 75,000 उसके अलावा सेकेंड है 80E का education allowance कितना interest 72,000 अरे बात समझा और कुछ है क्या नहीं चलिए minus कीजिए 6,00,000 डना डन डन अरे समझा concept clear हो रहा है salary का concept clear हो रहा है हाँ चलिए आज के लिए इतना ही ओफूल आपको वीडियो पसंद आए रहेगा तो प्रेस वीडियो को लाइक कर देना प्रेंड्स रूप में शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करना thank you for watching the video